वेल्कम बेक दो बानेक स्मार्ट क्लास मैं हूँ आपका जोती मैं आज यहां पे लेका आया हूँ एक न्यू सेशन क्या है केलेंडर को पर यह सेशन है देखें आप लोग CGL दीजिए या कोई भी SAC लेबल का एक्जाम दीजिए वहां पर डेफिनेटली केलेंडर से एक मार् क्लेंडर का तो कंसर्ट क्या है देखें टेबल पॉर दा बड़ देखें अगर माल लीजिए 2020 का रीपॉब्लिक डे हम लोग Friday को मनाए तो सेम रीपॉब्लिक डे फ्राइडे कोन से साल में आएगा बतब कितने साल के बाद आएगा यह भी पूछ सकता है या यहाँ भी करेंगे क्लियर कि बहुत ही इजी कंसर्ट है इतना तफ नहीं है आपको सिर्फ सबसना चाहिए एक टेबल है क्योंकि स्टार्टिंग में आपको लिखाए टेबल फॉर एक टेबल में आपको दूँगा इस टेबल से आप लोग ईजीली कोई भी कोश्चेन हो यह पेटरन का गाया कि यह टेबल क्या है तो चलिए मैं दिखाता हूं को टेबल क्या है पहले हम लोग डेस्टराइप करें गे टेबल कैसे होता है या क्यों प्लस ट्री लिखा गया यहाँ पर देखें हम लोग लिखें तिल February 28 और यहाँ पर लिखें अप्टर February 28 तक चलेगा यहाँ से जानवारी 1 से लेकर February 28 तक चलेगा और यह कहाँ से सुरू होगा यह March 1 से लेकर December 31 तक चलेगा क्लियर आपको बोलेंगे सर यह चीज का क्या जरूरत है देखें मैं कोई भी एक year दूँगा उस year का कोई भी एक day दूँगा और उसमें क्या मैं बोलूँगा कि यह सेम डेकर रिपीट होगा कौन से year में तब हम लोगों को यह जानना ज़रूरी है कि वो leap year है या leap year plus 1 है या leap year plus 2 है या leap year plus 3 है यह हम लोगों को year में find out करना है उसके बाद चलेंगे month पे month जो है वो February के बाद आ रहा है या February से पहले आ रहा है उसके हिसाब से मैंने यहां पे कुछ number लिखा गया है देखें क्या लि leap year में वो 5, plus 5 year out करेंगे वहां पे अगर leap year plus 1 पे चलता है तो plus 6 year उसमें out करेंगे या 6 year just out कर देंगे उसमे अगर leap year plus 2 होता है तो 6 out करेंगे leap year plus 3 होता है तो 11 out करेंगे अगर same year में लेकिन जो आपका जो month है वो February के बाद आता है that means March 1 से लेकर December 31 के अंदर ब हम्देंए कही करेंगे लेकिन लिपेर प्लस 3 में सरी लिपेर प्लस 2 में कितना करेंगा हम लोग 11 करेंगे लिपेर प्लस 3 में 5 करेंगे ये टेबल याद रखना इतना भी tough नहीं है बहुत ही easy है कैसे देखिए 5 6 6 11 just up 5 को end बे लेजिए एक एक स्टेट में आ गया जाएगा बस आपका टेबल याद आ गया बहाँ याद आ जाएगा आपको यहाँ पर क्या करना है लिपेर लिपेर प्लस 1 लिपेर प्लस 2 लिपेर प्लस 3 यहाँ पर तिल February 28 अटर February 28 क्लियर क्या नंबर था प्लस 5 प्लस 6 प्लस 6 प्लस 11 प्लस 5 को सेकंड में लास्ट में लेना है तो क्या जाएगा प्लस 6 प्लस 6 प्लस 11 प्लस 5 करके आ जाएगा तो एक दो एक्जामपल में आपको दे देता हूँ इस बज़े साब को और easily clear बास समझ में आ जाएगा कि यह टेबल का use हम लोग कैसे करेंगे या इतना जल was it celebrate on the same day तो यह question जो आगे हम लोग का यह क्या बोला है कि 2012 का जो independent day था वो Friday में हम लोग celebrate किये थे तो next same Friday में independent day कोन से year में हम लोग celebrate करेंगे clear तो यहाँ पर first of all priority जाता है कि इसको year को जाता है तो यह year leap year है या leap year प्लस 1 है या leap year प्लस 2 है या leap year प्लस 3 है यह पहले हमको find out करना है उसके बाद कुन सा priority आता है उसके बाद month का priority आता है देन हम लोग को number पता है सिपाइड करेंगे इंसार बोल देंगे तो चलिए पर आ गया मेरा leap year में आ गया अगर leap year में आ गया तो चलिए कौन सा वाले table में हम लोग चलेंगे यह भाग में हम लोग चलेंगे अब चलिए independent day बोला था independent अब कब आता है August 15 को आता है August 15 को आता है अब बताइए यह उपर वाले में पार्ट में रहेगा यह नीचे वाले में पार्ट में रहेगा definitely यह नीचे वाले पार्ट में रहेगा क्योंकि मैंने क्या बोला था After 28 कौन February 28 मैंने बोला था तो चलिए यह आ गया मेरा year table में तो leap year में आएगा और year table में आएगा तो कितना add करना है मुझे यहाँ पे plus six year तो आ गया मेरा बात समझ में तो 2012 plus वाँ पे six कीजिए आ गया 2018 करके आपका answer बतलब 2018 का independent day एगेन हम लोग Friday को celebration करेंगे कितना time लगा आपको कितना time लगा यहाँ पे मैं समझा रहा हूँ इसलिए time लग रहा है लेकिन आप जो घर में बनाएंगे बहुत ही जल्दी बना लेंगे सिभाब को यह count करना है इसको count करना है table को जाना है बात खतम clear? चलिए और एक example में दे देता हूँ second example में देखे क्या दिया हूए second example में क्या दिया हूए दिया हूए independent day in 2005 was celebrated on the Friday which was year was it celebrated on the same day तो चलिए मैंने क्या बोला था? पहले priority किसको जाएगा? year को जाएगा तो यह जो year है यह leap year है या leap year plus 1 है या leap year plus 2 है या leap year plus 3 है exactly यह leap year plus 1 है यह आपको कैसे पता चलेगा? जो year है उसका previous वाला year आपको मना leap year आपको find out करना है क्या year है यह? 2005 है उसका previous वाला leap year कितना गया होगा? 2004 2004 में कितना आट करूगा 2005 हैगा? exactly 1 that means 2005 तो यह क्या था? यह leap year था और यह क्या था? प्लस 1 था तो leap year plus 1 पर आजाएए leap year plus 1 पर आजाएए मन्द कौन सा था? अगस्ट 15 तो अगस्ट 15 मतब यहाँ पर आएगा again कितने साल के बाद रिपीट होगा? प्लस 6 that means 2005 हम लोग को करना है प्लस 6 कितना आजाएगा? 2011 आजाएगा मतब 2011 का independent day भी सेम हम लोग Friday में celebrate करेंगे clear? और एक example दे देता हूँ चलिए देखते हैं दूसरा वाला example देखें यहाँ पर क्या दिया हुआ है? यहाँ पर दिया हुआ है यहाँ पर दिया हुआ है leap year है या leap year plus one या leap year plus two या leap year plus three यह आप लोगों को find out करना है मैंने क्या वाला था? कैसे find out करना है? उसको देखना है उसका previous वाला leap year कहां पर गया था? या कौन से year पर गया था? कब गया होगा? 2016 में गया था तो कितना प्लस करूँगा? टू प्लस करूँगा तो leap year plus two table में आप लोग आगे तो republic day दिया हुआ है तो कितना आएगा? जानवार 26 को celebrate करते हैं तो ये कलम पर आ जाएगा आपका तो आगे कितना? प्लस six तो again भी यहाँ पर हम लोग plus six करेंगे तो कितना आएगा? 2024 आएगा 2024 का republic day एगन हम लोग Friday में celebrate करेंगे तो टाइम लगता है question को solve कर निकले max to max 5 to 10 second लग रहा है clear अगर आपको एक बार table यहाद आ गया तो ये type of question आप max to max 5 to 10 second में आप लोग देख सकते हैं clear I hope आप लोगों को सारा जो मैंने बताया concept सारा का सारा concept समझ में आया होगा भर में जाके try के रिए बहुत सारा question ये table के हिसाब से अपका बहुत ही जल्दी से question solve हो जाएगा I hope आप लोगों को पूरा video अच्छा लोगा होगा thank you all of you have a good day